चुनाव में कॉंग्रेस के स्थिती को लेकर 36 गड़ प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी अध्याक शुदीपक बैच ने कहा कि कॉंग्रेस निताओ का लगभग पूरे प्रदेश में दौरा चल रहा है चुनाव के लिए रणनीती के तहट काम हो रहा है जस तरह से रुजहान आ रहा है उसे ये जाहिर होता है कि चुनाव में कॉंग्रेस पार्टी को फाइदा होगा PCC चीफ बैच ने कहा कि 11 सीटों में मजबूती के साथ चुनाव लड़ रहे हैं प्रत्याशी जनता के बीच में जन संपर्प कर रहे हैं बिलकुल प्रदेश का मुद्दे अलग है देश का मुद्दा अलग इस समय हम देश के मुद्दों को लेखे जा रहे हैं और कहीं न कहीं पुरी देश में इस समय वर्तमान भरती जनता पार्टी से पुरी देश की जनता तरस्त है देश की जनता परेशान है महंगाई और बेरोजगारी से इसका फाइदा कहिन के कॉंग्रेस पर्टी को मिलेगा किसान परेशान है युवा परेशान है माता बहन परेशान है इसका फाइदा भी कॉंग्रेस पर्टी को मिलेगा इसलिए हम पाच गारंटी पाच न्याय विना को लेकर हम जा रहे हैं तो निश्चित तोर पर पूरे देश में इसका अच्छा माहुल है किसान चाहते हैं MSB मिलना चाहिए वो कॉंग्रेस पाटी देने को तयार है मता बेहनों का हाथों को सक्छम करें योगों को नोकरी चाहिए वो कॉंग्रेस पाटी देने को तयार है तो इस तरह से पाच नई गरंटी योग लेकर हम देश के चुनाओं में जा रहे हैं इसका फा में पॉंग्रेस गडवंदन की सरकार देश में बनेगी